फिर नेक्स्ट आता है ये सीन जहां हम ढेर सारी लड़कियों को ऐसे कैप्चर्ड देख सकते हैं। Now this is a very vital scene जहां theri में जो इकलौता सब्जेक्ट था वो था राजी और उसके साथ हुआ सेक्सुअल असॉल्ट। यहाँ ये film उसे एक्सपैंड करती है और लड़कियों। फिर उसके बाद हम ये स्पूकी सा बंगला देख सकते हैं जहाँ सत्या एंट्री कर रहा है एंड प्रॉपर यहाँ पार्टी चल रही है। अब देखो यहाँ वो ऐसे दरवाजा बंद कर रहा है और ऐसे मेटल वायर के गुच्छे से उसे लॉक कर रहा है। प्लस यहाँ देखो तो सत्या के बाल लंबे हैं, which means ये प्रेजेंट में सेट सीन है जहाँ पर सत्या अब एक पुलिस ऑफिसर नहीं है एंड ऐसा कोई भी सीन theri में नहीं है। साल 2024 जहां पे इकलौती big blockbuster from Bollywood is Stree 2, जिसके बाद कंसिस्टेंटली इस इंडस्ट्री का ग्राफ नीचे गया है in terms of box office performance. लेकिन ये साल खत्म होते होते इस इंडस्ट्री का ग्राफ वापस से अगर कोई लेके आने वाला है तो वो होने वाली है this film right here. Baby John starring Varun Dhawan in the lead role is clearly looking like the next big blockbuster from Bollywood in the year 2024। Baby John जो कि official remake है thalapathy vijay स्टारर theri का, एंड theri को डायरेक्ट करने वाले थे atlee एंड baby John को प्रोड्यूस कर रही हैं उनकी वाइफ प्रिया atlee और इसको डायरेक्ट करने वाले हैं डायरेक्टर Kalees जो कि atlee के ही असिस्टेंट डायरेक्टर रह चुके हैं। तो भले baby John को atlee ने डायरेक्ट नहीं किया होगा लेकिन उनका इन्फ्लुएंस क्लियरली आपको इस teaser में नजर आता है। And I have to admit कि डिस्पाइट बीइंग अ remake ये film एक मैसिव अपग्रेड फील होती है theri से in terms of camera work, action, even characters. जो मास एलिमेंट्स है उन्हें थोड़ा सा और एलिवेट किया गया है और जो एक्शन सेट पीसेस हैं उसको लेके थोड़ा सा और क्रिएटिव एंड पे ये लोग जाते हुए नजर आ रहे हैं। theri वाले सीन्स तो क्लियरली इस teaser में दिखते हैं लेकिन कुछ ऐसे सीन्स भी हैं जो कि ओरिजिनल film में नहीं थे। प्लस जो सेंट्रल plot है theri का उसको भी ये film कंप्लीटली रीडू नहीं करती बल्कि कुछ सिग्निफिकेंट चेंजेस और एडिशंस किए गए हैं, which Indeed shows कि atlee theri की रिटेलिंग कर रहे हैं with some improvements over the original. I believe कि theri यहाँ पे सबने देखी है तो बेसिक plot सबको पता है। एक पुलिस ऑफिसर जो कि एक पॉलिटिशियन के आड़े आता है जिसकी वजह से उसकी फैमिली मारी जाती है, जिसके बाद से सिर्फ वो पुलिस ऑफिसर और उसकी बेटी सर्वाइव करते हैं एंड then वो पुलिस ऑफिसर अपनी जॉब छोड़ के एक नई पहचान बना के कहीं और अपनी बेटी के साथ रहने लगता है। सिमिलर क्या है theri से एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली क्या अलग है theri से and why this film will definitely work, बात करते हैं इस teaser breakdown में। Stay tuned. तो teaser शुरू होता है ऐसे मस्त सीनरी से जहाँ पे ऐसे तालाब है और हम ऐसे ये स्ट्रक्चर देख सकते हैं बीच में पेंट हाउस जैसा एंड कुछ कार्स अप्रोच कर रही हैं उस जगह पे और फिर कुछ गुंडे निकल के अटैक करने पहुंच जाते हैं इस जगह पे। अब ये जगह क्या है और यहाँ पे अटैक क्यों हो रहा है ये मैं तुम्हें अभी आगे बताता हूँ। फिर अब यहाँ देख सकते हैं कि पुलिस एक सर्च कर रही है इस पूरे फील्ड में। अब यहाँ पे अगर ध्यान दो तो ऐसे पेड़ से ये शेड टाइप का स्ट्रक्चर बना हुआ है, इस चीज को याद रखना। We also get a look at jackie shroff जहाँ वो ऐसे घर के बीच में गड्ढा खोद रहे हैं। अब मुझे ऐसा फील होता है कि यहाँ पर वो किसी को दफन करने के लिए ऐसा कर रहे हैं, ऐसा क्यों लगता है आगे पता चलेगा। फिर ये लोकेशन आती है जहां हम देख सकते हैं कि सबने व्हाइट पहना हुआ है, माइट भी यहाँ एक शोक सभा या फ्यूनरल चल रहा है। किसका चल रहा है अगेन ठहरो, सब कुछ एक साथ डिकोड करूंगा। और इन सारे सीन्स के दौरान varun dhawan who plays Satya, उसकी जो बेटी है उसका नरेशन भी चल रहा है। उसके बाद कुछ क्विक स्निपेट्स आते हैं जिसमें सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि कैसे ये गुंडा सत्या को मार रहा है जिससे उसकी शर्ट फट जा रही है and this is that iconic rain fight scene जो हमने theri में देखा था। अब इसको रिक्रिएट कैसे करते हैं और क्या बेटर करते हैं सीन के साथ, ये हमें film में देखने को मिलेगा and I am excited to see that. फिर नेक्स्ट आता है ये सीन जहां हम ढेर सारी लड़कियों को ऐसे कैप्चर्ड देख सकते हैं।
Now this is a very vital scene. अब theri में याद करो जो सेंट्रल plot होता है जहां पर जो हमारा मेन villain होता है मिनिस्टर वनामलाई, उसका बेटा राजी नाम की एक लड़की को सेक्सुअली असॉल्ट करता है जिसके बाद से वो मर जाती है और फिर विजय उसके बेटे को मार देता है which leads to a rivalry between the minister and Vijay. अब Baby John भी इस plot को फॉलो करेगी जो कि हमें इस सीन से समझ में आता है जहां ये पुलिस ऑफिसर्स उसी लड़की को ढूंढ रहे हैं। इनफैक्ट teaser में एक सीन है जहां पर उस लड़की का मिसिंग पोस्टर इस लड़की के चेहरे पे ऐसे उड़ के चिपका हुआ है और इस लड़की को गायब करने वाला जो होगा वो होगा बब्बर शेर का बेटा जिसको सत्या मार डालेगा। एंड इसीलिए यहाँ ये फ्यूनरल हो रहा है एंड इसीलिए यहाँ ये लोग सत्या की कार पे बॉटल फेंक रहे हैं। बट इस plot पॉइंट के अलावा ये film इसमें एक एडिशन भी करती है और वो ये है कि इसमें आइदर बब्बर शेर या फिर उसका बेटा लड़कियों की स्मगलिंग करते हैं जो कि हमें इस सीन से समझ में आता है। इवन इसके आगे एक और सीन है जहां अगर ध्यान से देखो तो ये सत्या है जो कि इन लड़कियों को रेस्क्यू कर रहा है एंड then ये सीन जहां ढेर सारी लड़कियां और कुछ औरतें ऐसे कंटेनर में बंद हैं। जहां theri में जो इकलौता सब्जेक्ट था वो था राजी और उसके साथ हुआ सेक्सुअल असॉल्ट। यहाँ ये film उसे एक्सपैंड करती है और लड़कियों के स्मगलिंग को अपना कोर सब्जेक्ट बनाती है। फिर ये नेक्स्ट सीन देखो तो ये वही सीन है जहां ऐसे गुंडे सत्या और उसकी फैमिली पर अटैक करेंगे जहां उसकी बीवी उसके माँ बाप मारे जाएंगे एंड सत्या और उसकी बेटी सिर्फ सर्वाइव करेंगे और फिर सत्या अपनी पहचान बदल के कहीं और रहेगा और ऐसे लंबे बाल वाला look रख के। फिर उसके बाद हम ये स्पूकी सा बंगला देख सकते हैं जहां सत्या एंट्री कर रहा है एंड प्रॉपर यहाँ पार्टी चल रही है। अब देखो यहाँ वो ऐसे दरवाजा बंद कर रहा है और ऐसे मेटल वायर से गुच्छे से उसे लॉक कर रहा है। प्लस यहाँ देखो तो सत्या के बाल लंबे हैं which means ये प्रेजेंट में सेट सीन है जहां पर सत्या अब एक पुलिस ऑफिसर नहीं है। एंड यहाँ देखो तो वो अपनी बेटी का टेडी लेके ऐसे आ रहा है एंड ऐसा कोई भी सीन theri में नहीं है। तो अभी आगे एक्सप्लेन करता हूँ कि आखिर ये सीन किस बारे में हो सकता है। नेक्स्ट हम सत्या को देखते हैं प्रेजेंट में जहां he is also a cook and I think just like Theri यहाँ पर भी वो एक बेकरी ओनर है। इनफैक्ट आगे teaser में हम एक सीन देख सकते हैं जहां पर उस बेकरी का नाम भी रिवील होता है, टोस्ट ऑन कोस्ट। फिर नेक्स्ट सीन जहां ऐसे जीप आती है एंड जीप में से स्टिक निकालता है कोई और ऐसे पुलिस यूनिफॉर्म में बारिश में। वेल ये एग्जैक्ट सीन है वही theri वाला जहां पर विजय कम बैक करेगा एज अ पुलिस ऑफिसर उस मिनिस्टर को मारने के लिए। And then we get a first proper look at Varun Dhawan in an intense look and I have to admit as a mass hero he is looking absolutely great in this teaser, इस लंबे बाल वाले look में भी और एज अ पुलिस ऑफिसर भी। ऑनेस्टली I had faith कि varun dhawan as an actor इस film में डिलीवर करेंगे एंड मेरा वो फेथ ऑलरेडी मतलब फुलफिल होता हुआ दिख रहा है इस teaser में। Varun Dhawan clearly will shine as a mass hero. और फिर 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 thalapathy, यस thalapathyvijay का वो आइकॉनिक कड़े वाला एक्शन जिसको यहाँ पर होमाज दिया जा रहा है। Then we get a look at keerthysuresh as the main heroine, वो सेम रोल जो समंथा ने theri में प्ले किया था and Wamiqa Gabbi is playing the role जो कि एमी जैक्सन ने प्ले किया था उस film में। फिर उसके बाद ये डॉग वाला सीन आता है एंड यहाँ बीच में सत्या को लटकाया हुआ है अगर ध्यान से देखो। And this definitely is the climax of the film जहां पर सत्या और बब्बर शेर के बीच में फेस ऑफ होगा। एंड फिर we get a look at jackieshroff as Babbar Sher and boy he is looking like a total badass. वो यहाँ पर वो सेम villain कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं जो कि theri में महेंद्रन सर ने प्ले किया था, बट बॉय यहाँ पर हम क्लियर अपग्रेड देख सकते हैं इस कैरेक्टर का as compare to Theri. He is looking more fierce and menacing. फिर हम यहाँ अगेन वो सेम सीन देख सकते हैं फ्रंट से जो कि teaser की शुरुआत में हमें देखा था जहां jackie shroff ऐसे जमीन खोद रहे हैं। Now notice करो कि यहाँ सबने व्हाइट पहना हुआ है। Now I believe कि माइट बी माइट भी यहाँ पर बब्बर शेर जो जमीन खोद रहा है यहाँ पर वो अपने बेटे को ही दफन करेगा, ऐसा मुझे लगता है, कुछ और भी हो सकता है यहाँ पे। अब आता है ये वाला स्लो मोशन शॉट। अब यहाँ नोटिस करो इस जगह के रूफ टॉप को और आसपास हम तालाब देख सकते हैं। करेक्ट, ये वही सेम जगह है जहाँ teaser के शुरू में ये गुंडे अटैक करते हैं। एंड ये वही सेम सीन है theri वाला जहाँ विजय जब समांथा के पेरेंट्स से मिलने जाता है एक रेस्टोरेंट में जहाँ गुंडे अटैक कर देते हैं। क्योंकि यहाँ देखो हम सत्या को पुलिस यूनिफॉर्म में देख सकते हैं, क्योंकि theri में भी इस सीन में विजय ने पुलिस यूनिफॉर्म पहनी थी। फिर उसके बाद ये एलएमजी वाला सीन, भाई साहब I definitely want to see this complete sequence. And again ये एक एडिशनल सीन है जो कि theri में कहीं पर भी नहीं था। फिर उसके बाद नेक्स्ट सीन में देखो तो सत्या अपनी शर्ट फाड़ रहा है, यहाँ भाग रहा है क्योंकि किसी ने खुद को आग लगा दी है। अब मैंने teaser के शुरू में कहा था कि ये पेड़ वाली जगह याद रखना, देखो ये वही सेम स्पॉट है। तो what I believe कि इस सीन में यहाँ वो उसी लड़की को ढूंढ रहे हैं जिसको बब्बर शेर के बेटे ने किडनैप और सेक्सुअली असॉल्ट किया था। एंड यहाँ वो उन्हें मिल जाएगी बट वो खुद को आग लगा लेगी एंड सत्या ऐसे शर्ट फाड़ के उसे बुझाने जाएगा। फिर उसके बाद अगेन वो हॉन्टेड बंगले वाला सीक्वेंस का ये शॉट है। अब मैं बताता हूँ कि ये सीन यहाँ पर हो किस बारे में सकता है। तो ये जो रेन फाइट वाला सीन है, यहाँ गुंडों को निपटाने के बाद से क्लियरली सत्या ट्रैक करेगा कि आखिर उसको अटैक करने वाले लोग जो ये थे ये आए कहाँ से थे, जिनकी लोकेशन मिलेगी ये भूत बंगला। एंड यहाँ फिर वो उन सारे लोगों को जाके मारेगा because obviously उन्होंने उसकी बेटी पर अटैक किया। एंड ये डेफिनेटली बहुत ही मासी सीन होने वाला है जिसमें मजे आने वाले हैं बहुत कायदे से। फिर उसके बाद we get the same bus वाला scene and Varun Dhawan clearly gets those intense emotions on point. और फिर भाई ऐसे हॉर्स बैक पे कुल्हाड़ी से कुटाई हो रही है, भाई साहब बहुत मजा आने वाला है seriously. And the bgm by thaman is absolutely banger. मैंने theri बहुत बार देखी है but I will definitely show for this one. मेरा क्रिसमस का इंतजाम तो हो गया भाई लोग। Varun Dhawan will kill it definitely. And ये film एक प्रॉपर मास एंटरटेनर होने वाली है। तो भाई यहाँ पे वीडियो खत्म होती है। बाकी तुम्हारे क्या थॉट्स हैं इसको लेके मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से बताना, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और अगर पहली बार यहाँ पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना ऐसी और वीडियोस के लिए। Till then this is a pop culture nerd signing off. Will see you guys in the next video and thanks for watching.